क्या आप जानते हैं कि रोजाना पांच घंटे या इससे भी कम सोने से बॉड़ी कितनी बुरी तरह मुतासर होती हैं, जिसम में क्या तबदीलियां आती हैं, और आज कल ये बहुत कॉमन है, रोजाना रात देर तक जागना, बहुत मुश्किल से पांच या छे घंटे की नीन लेना, साथ या आठ घंटे की नीन तो बहुत कम लोग ले पाते हैं, तो मैं कुछ सिम्टम्स के बारे में बात करूँगा, जो बॉड़ी को बुरी तरह मुतासर कर सकती हैं, क्योंकि जब नीन पूरी नहीं होती, बॉड़ी सही से रेस्टेड नहीं होती, तो इसका एक बह जो सोता है, वो खोता है, उर्दू वाला भी और पंजाबी वाला भी, यही सुनने को मिला अमेशा और मुझे सुबा पांच बजे उठा के पढ़ने के लिए बिठा दिया जाता था, लेकि नीन बहुत अच्छी आती थी, बहुत गैरी नीन होती थी, फिर जैसे जैसे बड स्लीपिंग विंडो साड़े साथ गंटे की थी, जो के पूरी दुनिया में अब काम होगी, लोग अब काम सोते हैं, मतलब अगर आप इसे कंपेर करें, 20 साल पहले भी अगर आप देखें, तो 6 गंटे की नीन एक कैवरेज इंसान ले रहा था, यह साथ आठ गंटे से 6 करती है, फिजिकल रिकवरी, मेंटल रिकवरी, रोज मरा के कामों में जो बॉड़ी इनरजी यूज करती है, मसल्स और टिशू में वेर और टेर हो रहा होता है, फिर उसके बाद जो प्रोफेशनल लाइफ की एमोशनल और मेंटल स्ट्रेस है, रोजाना कई फैसले कर रहे ह लोगों से मेल रहे होते हैं, दिमाग को टाइम चाहिए होता है, रिकवर करने के लिए, और सोते वक्त ऐसे हॉर्मोन्स रिलीज हो रहे होते हैं, जैसा कि IGF-1 हॉर्मोन, ग्रोफ हॉर्मोन, मेलाटोनन और कॉर्टिसोल हॉर्मोन, यह हॉर्मोन्स हेल्प करते हैं इस होता है, बोड़ी में बहुत से detoxification chain of chemical reactions चल रहे होते हैं, बोड़ी खुद को detox कर रही होती है, और अगर आप पूरी नीन नहीं लेते हैं, तो यह अमल नहीं हो पाता है, दिमाग बोजल सा रहता है, फटीग रहती है, daytime sleeping है, सारा दिन नीन में रहते हैं, mood changes, mood swings, जिसकी वज़ के शिकार लोगों को psychotic drugs दी जाती हैं, ताके यह सो सकें, दूसरी चीज़ जो मैं mention करूँगा, अगर आप एक student है, बढ़ाई का रहे हैं, या वो लोग जो creative work में involved है, writer है, content लिख रहे हैं, तो इसमें cognitive function, memory, focus, concentration, active concentration बहुत ज़रूरी है, और थकावट में यह सब नहीं हो प पतर होती जाती है, एक study की गई जिसमें 3000 students शामिल थे, जो रोजाना 6 घंटे या इससे भी काम सो पा रहे थे, इनमें यह देखा गया कि इनकी यादाश बुरी तरह मुतासर हो रही है, जो पढ़ते थे वो याद नहीं रख पाते थे, self-esteem, self-confidence low था, बुरी सोब, smoking, alcohol consumption, इन बुरी आदात की खायश इनमें ज्यादा थी, और जो सबसे खतरनाक बात थी, वो यह कि इनमें खुदकुशी का रुजहान पाया गया, नीन पूरी ना होने की वज़ा से sympathetic nervous system hyper active हो जाता है, इसे sympathetic hyper activity कहते हैं, इसमें दिमाग पर गनूदगी, sleepiness override कर लेती है असाबी निजा और जब stress जादा होती है तो body की recovery की ability भी काम हो जाती है, इसलिए जब नीन पूरी ना हो तो workout नहीं करना चाहिए, high intensity interval training की बजाए सिर्फ walk कर लेनी चाहिए, क्योंकि इस दुरान exercise heart पे मजीद stress डालेगी, और फिर इस बात पे भी गौर करें कि अगर ये hyper activity chronic stage में चली जाए मतलब हफतों तक या महीनों तक body इसी state में रह, तो दिल की बेमारियों का risk भी बढ़ जाता, बजाए फाइदे के exercise नुकसान दे साबित हो सकती है, diabetic होने का खतरा भी बढ़ जाता, ये इस तरह होता है कि cortisol और adrenaline body में sugar release करते हैं, cortisol चूंके stress hormone है, तो body को लगता है कि बाहर खत बोडिकोइट्स भी कहते हैं, मतलब ये वो hormones हैं जो body में glucose को regulate करते हैं, और बिलाखिर ये वज़ा बनता है weight gain करने की या fatty liver की, body में high cortisol होने की वज़ा से immune system shutdown हो जाता है, paralyzed हो जाता है, stress में और white blood cells की तादाद काम होने लगती है, जो जिसम के मुदाफियती निजाम का हिस्स antibodies, body के अपने ही tissues पे attack करने लगती है, इनमें जिल्द की बिमारिया, inflammatory conditions, allergies, ये सब शामिल है, general treatment option में steroids शामिल है, cortisol दिया जाता है, क्योंकि cortisol anti-inflammatory होने के साथ-साथ immune depressant भी है, hyper active immune system को दबाता है, जिसे immunity मजीद कम जोर होती है, बिमारियों से लड़ने की ताकत काम हो जाती ह अगर आप weight lose करना चाह रहे हैं, तो stress में ये नहीं हो पाएगा, diet आप किसी की सही करवा सकते हैं, लेकिन अगर नीन सही नहीं है, exercise भी कर रहे हैं, तो इसका फाइदा नहीं होगा, गैरी नीन अगर ले रहे हैं, तब ही वजन काम होगा, फिर उसके बाद अगर कोई injury होती ह हैं, वो नहीं मिल पाएंगे, बाडी में सिर ब्रेकडाउन चलता रहे हैं, लेकिन रिकावरी नहीं होगी, अगला जो मसला है, वो sleep apnea, सोते सोते अचानक सांस बंद हो जाना, क्योंकि सांस बंद होने से बाडी में oxygen नहीं जा पाती है, जो लोग बहुत जादा खराटे ले oxygen को cells में जजब करवाने के लिए, लेकिन अगर sleep apnea है, जिसमें body में जाने वाली हवा का रस्ता ही बंद है, खास तोर पे जब सो रहे हैं, तो ये बहुत से serious मसाइल की वज़ा बन सकता है, जिसके brain atrophy, दिमाग का frontal cortex है, वो size में कम होने लगता है, shrink हो जाता है, उन लोगों म और hopefully कुछी देर में नीद आ जाएगी, कुछ और tips भी हैं, जैसा कि room का temperature 20 degree Celsius तक होना चाहिए, ज्यादा गर्मी ना हो, जिस कमरे में आप सो रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा भी 22 degree तक, क्योंकि कमरे का ठंडा रहना ज़रूरी है, कमरे की अगर आप खिड़की खोल लेते है ठंड और शोर का खतरा ना हो, हवा आती जाती रहे, तो बेहतर तरीके से सो पाएंगे, लेकिन अगर room भरा भरा है और गर्मी है, तो नीन सही नहीं आएगी, एक और जो ज़रूरी बात है, जिस room में आप सो रहे हैं, वहां electronic gadgets ना रखें, TV, laptop, mobile phones, इनमें से EMF waves निकलती हैं और quality of sleep मतासर होती है, खाने की मिकदार जो आपने दिन के आखरी हिस्से में खाई है, अगर ज्यादा है, तो आप सही से नहीं सो पाएंगे, bloating होगी, paid fuller रहेगा, जिससे नीन मतासर होगी, तो overeating से बचना, सोने से 2-3 घंटे पहले खा लें जो खाना, लेकिन under eating भी नीन क मतासर करती है, खास तो और अगर आपकी डिली प्रोटीन इंटेक पूरी नहीं है, तो सोने में मुश्किल होगी, नीन सही से नहीं आएगी, सो के उठेंगे तो freshness ने feel करेंगे, अगर आप एक मुनासिब मिकदार प्रोटीन की दिन के आखरी मील में लेते हैं, अपनी age, अ होते ही off करते हैं, गयर जरूरी lights तो जो darkness है, जो अंधेरा है, यह help करता है melatonin के बढ़ने में, यह वो हॉर्मोन है, जो नीन की quality को बेहतर करता है, इसके पर एक light, खास तो और ब्लू लाइट जो TV और computer screen से निकल रही होती है, यह melatonin hormone को body में कम करती है, तो बेहतर तो यह ह है कि आप घर में मौझूद ज्यादा तर lights off कर दें, इस वीडियो तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है next video में, अलाफेस